अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी fish fry की रेसिपी जो एकदम चटपटी चटखारेदार बनकर तैयार होती है। अगर आपकी फ़िश की कोटिंग निकल जाती है तो इस रेसिपी को फॉलो कर कर परफेक्ट फ़िश आप बना सकते हैं। और इस वीडियो में आज मैं आपको क्लीन कर कर भी बताऊंगी फ़िश को कि किस तरह से हम इसको क्लीन कर सकते हैं जिससे कि इसमें कोई स्मेल ना रहे। तो रेसिपी पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं। fish fry बनाने के लिए हमने यहाँ पर डेढ़ किलो फ़िश ले ली है और देखिए हमने इस तरह के पीसेस लिए हैं, आप जैसे चाहें वैसे ले सकते हैं। अब इसको हमने क्लीन करना है तो किस तरह से करना है वो देख लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले हमें यहाँ पर ऐड कर देना है दो छोटे चम्मच नमक और अब ऐड करेंगे हम इसमें दो बड़े चम्मच यानी टू टेबल स्पून आटा, जिससे हम रोटियाँ बनाते हैं घर में, वही आटा इसमें ऐड कर देना है। और अब ऐड करना है हमें इसमें फोर टेबल स्पून विनेगर। वैसे तो बहुत तरीके होते हैं फ़िश को क्लीन करने के, बस इस मेथड इस मेथड से आप फ़िश को क्लीन करेंगे ना, साफ़ करेंगे, इससे कोई स्मेल नहीं रहेगी फ़िश में। अब देखिए इसमें हमने विनेगर ऐड कर दिया है। अब दो बड़े चम्मच यहाँ पर हम मस्टर्ड ऑयल ऐड करेंगे यानी सरसों का तेल। अब अच्छे से सभी चीज़ों को हमने फ़िश पर लगा देना है, तो बहुत अच्छे से लगा दीजिएगा दोनों साइड से, ये देखिए इस तरह से हल्के हाथों से। और अब इसको रख दीजिए आप पंद्रह से बीस मिनट के लिए इसी तरह। तब तक यहाँ पर चटनी तैयार कर लेते हैं। तो देखिए चटनी बनाने के लिए हमने एक मिक्सी जार लेना है और इसमें ऐड कर देना है दो मुट्ठी हरे धनिया ऐड कर दीजिए और वन टेबल स्पून यहाँ पर मैंने पुदीना लिया, ये सूखा पुदीना लिया है, आपके पास फ्रेश है तो वो ले सकते हैं। और एक बंच लिया है हमने लहसुन का, जो पूरा हमने छील लिया है, पूरा एक बंच ले लीजिए, वो ऐड कर दिया है। और हरी मिर्च लेनी है हमने, चार ले लिए हरी मिर्च, ये ऐड कर देंगे। ये कम तीखी वाली हरी मिर्ची है। और देखिए चार ले लिए हमने सूखी साबुत लाल मिर्च। और इमली का पल्प ले लिया है। देखिए हमने यहाँ पर लिया है चार बड़े चम्मच इमली का पल्प। इमली को आप थोड़ी देर भिगो कर रख दीजिए और इसका इस तरह से पल्प निकल आएगा। अब इसमें एक लेमन जूस ऐड कर दिया है और इसमें ऐड करना है हाफ टी स्पून भुना कुटा ज़ीरा, हाफ वन फोर टी स्पून काला नमक और वन फोर टी स्पून सफ़ेद नमक, जो हम घर में रेगुलर यूज़ करते हैं। थोड़ा सा मतलब पानी ऐड कर दीजिएगा इसमें वन फोर्थ कप के करीब और इसकी हमने चटनी बना लेनी है। तो देखिए चटनी पीसकर रेडी हो चुकी है। अब इसको निकाल लेंगे एक बोल में। यहाँ पर आप नमक इसमें चेक कर सकते हैं, कम हो तो और ऐड कर सकते हैं या फिर खट्टा कम लगे तो वो भी और ऐड कर सकते हैं। और देखिए यहाँ पर फ़िश को रखे हुए भी बीस मिनट हो चुके थे, इसी तरह से हमने रखी हुई थी।
अब इसको हमने क्लीन करना है 20 मिनट के बाद। ये देखिए आप इस तरह से, पहले मैं आपको दिखाती हूँ कि कैसे ये क्लीन हुई है। ये देखिए एकदम साफ़ हो गई है, बिल्कुल भी ब्लड वगैरह नहीं है और स्मेल भी बिल्कुल भी नहीं रहेगी। तो आप नल के नीचे अच्छे से इसको खूब सारे पानी से वॉश कर लीजिए ताकि इसका जो नमक है वो भी निकल जाए, जो हमने नमक लगा के रखा रखा हुआ था, और अच्छे से ये क्लीन हो जाए। तो देखिए नल के नीचे अच्छे से मैंने इसको बहुत अच्छे से बहुत सारे पानी से इसको क्लीन कर लिया है और इसको एक छन्नी में डालकर रख दिया जिससे कि इसका सारा एक्स्ट्रा पानी निकल गया है। एकदम ड्राई फिश है। अब इसको मैरिनेट करेंगे तो मैरिनेट करने के लिए एक बोल ले लीजिए, इसमें ऐड कर दीजिए अदरक लहसुन का पेस्ट वन टेबल स्पून और हाफ टी स्पून यहाँ पर हमने काली मिर्च का पाउडर ऐड कर दिया है और वन टीस्पून भुना कुटा ज़ीरा, चाट मसाला पाउडर ऐड करेंगे टू टेबल स्पून और अब ऐड करना है वन टेबल स्पून कुटा हुआ धनिया, मोटा मोटा इस तरह से दरदरा सा कुटा हुआ धनिया ऐड कर लीजिए। और चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे हम यहाँ पर वन टेबल स्पून ऐड कर लीजिए। और यहाँ पर वन टीस्पून अजवाइन ऐड करेंगे, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। और अब इसमें ऐड करना है वन टीस्पून काला नमक, वन टीस्पून सफ़ेद नमक, या फिर नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी ऐड कर सकते हैं, जितना आप खाना पसंद करते हैं उतना इसमें ऐड कर लीजिएगा, क्योंकि हमने नमक से क्लीन भी करा है। अब देखिए यहाँ पर हम बेसन ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हमने देखिए चार बड़े चम्मच पहले आप बेसन ऐड कर दीजिए और दो बड़े चम्मच यानी two tablespoon cornflour add कर देंगे। कॉर्नफ्लावर नहीं है तो आप अरारोट पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। वन टेबल स्पून कसूरी मेथी, इसको हमने थोड़ा सा रोस्ट कर लिया था, इस तरह से पाउडर बना लिया है तो ये ऐड कर देंगे। थोड़ा सा रेड फूड कलर ऐड करेंगे, ये ऑप्शनल है, आप चाहें डालें वरना आप स्किप भी कर सकते हैं। एक लेमन जूस ऐड करना है और थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और अच्छे से इसका एक बैटर बना लेंगे। बहुत थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करिए, तब इसको अच्छे से मिक्स करते जाइए। ये देखिए इस तरह से ये फ़िश बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है, बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेगी। एक बार जब आप बनाएंगे तो मेरी गारंटी है कि दोबारा आप इसी रेसिपी से ये फ़िश को बनाना ज़रूर चाहेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने इस तरह से मैरिनेशन तैयार कर लिया है, ऐसे ही होना चाहिए। अब इसमें फ़िश ऐड कर देनी है। आप देख सकते हैं फ़िश एकदम क्लीन है, बिल्कुल भी इसमें स्मेल नहीं है, ब्लड नहीं है। अच्छे से इसको हमने मसालों से कोट कर लेना है।
तो देखिए हमने यहाँ पर अच्छे से मसाले लगा लिए हैं। अगर आपको इसमें थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर कम लगे तो और भी ऐड कर सकते हैं। अब इसको फ्राई करेंगे, हमें रखना नहीं है। यहाँ पर हमने एक कढ़ाई रख ली है। तो फ़िश को फ्राई करने के लिए यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ अपनी अगारो की ट्राई प्लाई हनीकॉम्ब कढ़ाई। अगर आप इस कढ़ाई को परचेस करना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब देखिए इसमें ऑयल ऐड कर लिया है। ऑयल को हमने एकदम गर्म कर लेना है। पहले एकदम तेज़ गर्म कर लें, उसके बाद फ्लेम को लो टू मीडियम कर लें, उसके बाद फ़िश के पीसेस इसमें ड्रॉप कर लें। अच्छे से इसको तीन से चार minute low to medium flame पर क्रिस्पी होने तक फ्राई कीजिए। बहुत अच्छे से उलट पुलट कर दीजिए, एकदम क्रिस्पी हो जाए ना तब इसको निकालेंगे। तीन से चार मिनट लग जाएंगे अच्छे से क्रिस्पी होने तक। ये देखिए बहुत अच्छा कलर आ गया। कोटिंग देख सकते हैं आप, बिल्कुल भी नहीं निकली है। तो आप भी इस तरह से रेसिपी को फॉलो कर कर बनाएंगे तो आपकी भी जो फ़िश है परफेक्ट बनेगी। सारी फ़िश यहाँ पर देखिए फ्राई हो चुकी हैं। अब इसमें थोड़ा सा चाट मसाला स्प्रिंकल करेंगे और आप इसकी आवाज़ सुन सकते हैं, एकदम क्रिस्पी बनी है, बहुत ज़्यादा टेस्टी मज़ेदार है। यहाँ पर हम सर्व कर लेंगे। तो देखिए थोड़ा सा हमने सैलेड कट कर लिया है और इस चटनी के साथ तो इसका कहना ही क्या। तो बस ट्राई ज़रूर कीजिए। आप देख सकते हैं अंदर से बाहर से एकदम क्रिस्पी है, अंदर से सॉफ्ट है, बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो ज़रूर बनाइए, मेरी गारंटी पर आप इस रेसिपी को एक बार ट्राई ज़रूर कीजिए। आप तारीफ़ करते नहीं थकेंगे और कमेंट ज़रूर करने आएंगे कि हाँ आपने बहुत अच्छी रेसिपी बताई। तो ट्राई करना तो बनता है। उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। और हाँ, अगर आपने अभी तक INSTAGRAM या फिर FACEBOOK पर फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से जाइए फॉलो कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।